ओवरऑल एनर्जी देख रही हूँ मैं, सब कुछ कवर होगा इसमें, अम, आपके लिए, अम, स्टेट्स के लिए, इंडिया के लिए, ओवरऑल वर्ल्ड के लिए क्या किस तरह की एनर्जी जो है देखी रहने वाली है या क्या होने वाला है। सो लेट्स सी, अ, सबसे पहले ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी एट्थ, ओके, सबसे पहले ट्वेंटी एट्थ की देखते हैं। आज ट्वेंटी सेवन्थ ही है ना? I just need to double check. Yes, twenty seventh है। So okay, so let's see twenty eighth, twenty eighth की एनर्जी जो है वो कैसी होने वाली है। So guides, angels and Sushant, because he has said to take out the cards, तो मैं उनको ही बोलने वाली हूँ। Uh, okay, Sushant twenty eighth, okay, and twenty eighth, okay, so we have cards. Twenty eighth, कल, अ, की एनर्जी जो है वो कैसी होने वाली है। सो, कल की एनर्जी, सबसे पहला मून कार्ड आया है। मून कार्ड जो है वो illusions का कार्ड होता है। दूसरा जो है वो <laughs> कॉट इन द रून्स, जेल का कार्ड आया है। और, अ, तीसरा और चौथा कार्ड जो है पाथ और न्यू वर्ल्ड का आया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि, अम, एक तो, अ, जो नई, नए वर्ल्ड की, अम, जो स्टार्टिंग होने वाली है या बहुत सारे एक्शन की जो स्टार्टिंग होने वाली है वो स्टार्ट कल हो जाएगा। इट इज़ लुकिंग लाइक वो स्टार्ट कल हो जाएगा, क्योंकि कल, अ, किसी तरह का कोई, अम, अनाउंसमेंट, किसी तरह का कोई वॉइस रेज करना, किसी तरह का कोई इल्यूजन से कोई चीज़ बाहर आना, किसी तरह का कोई प्रूफ बाहर आना, किसी तरह का कोई, अम, अ, एक्शन होना या साइकिल कंप्लीट होना, वो मुझे कल की एनर्जी में दिखाई दे रहा है। दूसरा, अगर आपकी पर्सनल लाइफ की बात बोलूँ तो, अ, अपनी हार्मोनल हेल्थ का ध्यान रखना है, अ, और इमोशनल हेल्थ का भी ध्यान रखना है। इमोशनली और हार्मोनल, अ, वाइज कल का दिन थोड़ा सा हावी हो सकता है या थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। दूसरा, अम, कॉट इन द रूइंस है और अगर आप देखें तो दो लोग जेल में, अ, बैठे हुए हैं और, अ, ऊपर छत नहीं है, बट, अ, अब उनको पता है कि उनको जेल में ही रहना है, तो एफर्ट करना भी यूजलेस है, राइट। सो मुझे ऐसा लगता है कि किसी का एफर्ट अपने आप को बाहर रखने वाला फेल होने वाला है। अगर कोई अरेस्ट जो है वो हो, वो भी एक पॉसिबिलिटी है। और दूसरा, क्योंकि ये 16 का कार्ड है, ये टावर की एनर्जी भी बताता है। आपकी पर्सनल लाइफ में अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जहाँ पे आप अपने आप को स्टक महसूस कर रहे हो, just realise that there is no roof, तो आप उस, अ, स्टक एनर्जी से इमिडिएटली बाहर निकल सकते हो। एंड वो थोड़ा सा, उम, दिन ऐसा होने वाला है, फ्लक्चुएटिंग एनर्जी होने वाली है। और अगर आप रियलाइज़ करते हो कि आप स्टक हो, इल्यूजन है, अनक्लैरिटी है, तो आप उससे बाहर भी निकल सकते हो। It is time to choose the path, but at the same time मुझे कहीं कोई कनेक्शन होता हुआ दिखाई दे रहा है। देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि कोई लव्ड वन आपके साथ कनेक्ट करे, अ, कोई पास्ट का, सिचुएशन, कोई पास्ट का पर्सन जो है आपके साथ कनेक्ट करे, and then there is a starting of a new world. So there might be some big decisions that you might take tomorrow. कल आप कुछ डिसीजंस ले सकते हो नई दुनिया से लेकर, नए वर्ल्ड से लेकर, अपनी लाइफ को नया नए तरीके से चलाने को लेकर। लेकिन जैसे मैंने बोला कि अगर मैं, अ, पॉलिटिकल या, उम, इंडिया लेवल पे बात करूँ या वर्ल्ड लेवल पे बात करूँ, तो मुझे लगता है कि कल, अम, कुछ लोग अपने आप को काफ़ी स्टक महसूस करेंगे, क्योंकि, अ, कोई अलार्म रेज होगा, किसी बात पे कोई, डिस्कशन जो है वो रेज हो सकती है और वहाँ से मुझे ऐसा लगता है कि वर्ल्ड लेवल पे कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग डिसीजन मेकिंग जो है हो सकती हैं and we can see some path breaking partnerships. तो वो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कल के लिए। और यहाँ पर नंबर 18 है, 9 है और यहाँ पर नंबर 16 है, 7 है, 9 और 7 दोनों की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है, which is again completion, but at the same time कुछ लोगों को अपना ग्राउंड बहुत फर्म स्टैंड करना पड़ेगा। यहाँ पे मुझे uh, कुछ ऐसी एनर्जी भी दिखाई दे रही है जहाँ पर कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स आ सकती हैं which are going to be difficult for the people who make those statements long term में। एक का तो हो ही गया आज, पर आगे भी कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स आ सकती हैं जो स्टेटमेंट देने वाले हैं उनके लिए डिफ़िकल्टी रेज करेंगी।